Hello friends, welcome to EduACS, your education mentor. So friend, आज के सेशन में एक छोटा सा टॉपिक डिस्कस करने वाले हैं कि जो अभी जो नीट ऐप का एग्ज़ाम होने वाला है हमारा, जिसका एग्जामिनेशन की डेट हमारे पास आ गई है 2022 की 17 जुलाई की। तो इसमें से हम सभी लोग को पता है कि अभी as of now correction window चल रहा है और हमारा जो नीट का एप्लीकेशन फॉर्म है वो ओवर हो गया है। तो नीट का एप्लीकेशन फॉर्म ओवर होने के बाद सभी ज़्यादातर स्टूडेंट में हर साल एक क्यूरियोसिटी सी रहती है कि यार इस बार कितने बच्चों ने इस एप्लीकेशन फॉर्म को फिल किया, जिससे कि हम थोड़ा बहुत अंदाज़ा लगा सकें कि कंपटीशन का लेवल हमारा कैसा रहने वाला है। तो इस बार का जो स्टैट्स अभी तक जो निकल के आया है वो ये निकल के आया है कि इस बार अभी तक के नीट की जो टोटल जर्नी है, जो टोटल इतिहास है, उसमें से सबसे ज़्यादा बच्चों ने इस बार नीट के एप्लीकेशन फॉर्म को फिल किया है। लास्ट ईयर से अगर हम कंपैरिजन करते हैं तो लगभग ढाई लाख और बच्चों ने फॉर्म को फिल किया है। इस बार रिकॉर्ड तोड़ अगर हम देखते हैं तो अट्ठारह लाख बहत्तर बच्चों ने, एटीन लाख सेवेंटी टू थाउजेंड बच्चों ने टोटल नीट के एप्लीकेशन फॉर्म को फिल किया है। इसमें अगर माइन्यूटली जाके समझने की कोशिश करेंगे तो बहुत से चीज़ें समझ में आएगा कि जैसे जैसे नीट का एग्जामिनेशन है, ये एग्ज़ाम बहुत ब्रॉड होता जा रहा है और अलग अलग कोर्सेज़ को भी अपने अंदर लेता जा रहा है। Not only for M B B S. NEET का एग्जामिनेशन जो देने वाले ज़्यादातर बच्चे हैं वो उसमें से मेजोरिटी जो है वो एम बी बी एस की है, बट ज़्यादातर बी डी एस वाले बच्चों को भी ये एग्ज़ाम देना रहता है, आयुष वाले बच्चों को भी ये एग्ज़ाम देना रहता है और अब नर्सिंग वाले भी कोर्स ऐड होने वाले हैं। तो ये भी एक रीज़न है इसका, जिसमें कि हर साल हम देख रहे हैं कि जो वॉल्यूम जो है नीट का वो बढ़ता जा रहा है। तो इस बार अगर हम देखते हैं तो टोटल eighteen lakh seventy two thousand बच्चों ने टोटल नीट के एप्लीकेशन फॉर्म को फिल किया है। और हर साल की तरह अगर इसको हम डिवाइड करते हैं तो इसमें जो फीमेल की क्वांटिटी है वो काफ़ी ज़्यादा है और बॉयज़ की क्वांटिटी कम है। इसी वजह से जो काफ़ी स्टेट्स ऐसे रहते हैं, जैसे कि उत्तराखंड या कुछ ऐसे स्टेट्स हैं जहाँ पे वुमेंस का कोटा रहता है, वहाँ पे वुमेंस का कट ऑफ हाई जाता है, बिकॉज वुमेंस का जो कट ऑफ जो वॉल्यूम है नीट के एग्जामिनेशन में वो काफ़ी ज़्यादा है, गर्ल्स की वॉल्यूम। और इससे ये भी पता चल रहा है कि भाई फ्यूचर में अगर हम देखते हैं तो जो डॉक्टर्स हैं उसमें गर्ल्स की वॉल्यूम ज़्यादा रहेगी हमारे नेशन के अंदर, हमारी कंट्री के अंदर। तो टोटल इस बार हम देखते हैं तो ten lakh sixty four thousand girls ने फॉर्म फिल किया और eight lakh seven thousand boys ने ये फॉर्म को फिल किया है। और ओबीसी के जो बच्चे हैं वो भी ज़्यादा है इन कंपेरिजन टू जनरल। तो ये हमारे स्टैट्स हैं जो इस साल हमारे निकल के आए। तो इसको हर बंदा जैसे सोचता है, जैसे एनालिसिस करता है, वैसे इसको समझ में आता है। काफ़ी लोग इसको इशू बना देंगे जो इसको समझ नहीं पाएंगे, और जो माइन्यूटली समझ लेंगे इसको आराम से डिकोड कर लेंगे। अगर आप इस हिसाब से देखोगे कि I am a single और मेरा कंप्यूटर इतना बड़ा है, यानी कि मैं एक अकेला बच्चा और साढ़े अट्ठारह लाख उन्नीस लाख बच्चे लोग को बीच में हमको एग्ज़ाम देना है, कितना टफ एग्ज़ामिनेशन है, तो आपका फियर फैक्टर बढ़ेगा और आप निराशा में अपने एग्ज़ाम को ख़राब कर लोगे। इसलिए डायमेंशन को चेंज करके दूसरे नज़रिए से देखना ज़्यादा बेटर रहता है कि मैं सिंगल एक बच्चा हूँ और एक लाख से ज़्यादा सीटें इस बार होने की संभावना है नीट के एग्जामिनेशन में, तो आपको अपनी जर्नी आसान लगेगी। तो देखने का तरीका अपना चेंज करिए। हमको अपने कंपटीटर को नहीं देखना है कि कितने ज़्यादा बच्चे एग्जामिनेशन दे रहे हैं। जो बच्चा जैसा नीट में एग्जामिनेशन करेगा उसको वैसे ही नंबर मिलेंगे। ये सिंपल सा लॉजिक है। तो हम आपके पास टाइम उतना ही है, चाहे आप ये सोच के उस टाइम को इन्वेस्ट कर लिए कि इतने सारे कंप्यूटर हैं, चाहे अपनी प्रिपरेशन करके उस टाइम को इन्वेस्ट कर लीजिए, तो वो ज़्यादा दूसरा वाला स्टेप ज़्यादा बेनिफिशियल रहेगा। तो जितना ज़्यादा बच्चों ने फॉर्म फिल किया, that is not your job. आपको सिर्फ अपने सब्जेक्ट पे रहना है। सब सब कुछ सेम है। अगर कट ऑफ के ऊपर बात करते हैं, अगर आपका स्कोर 620 या उसके ऊपर का स्कोर लेके आ रहे हैं, डेफिनेटली आपको गवर्नमेंट मेडिकल कॉलेज मिलेगा। अगर आप उस लैंडमार्क को नीचे नहीं लेके आ रहे हैं, 500 400 का स्कोर लेके आ रहे हैं या उसके नीचे का स्कोर लेके आ रहे हैं, तो आपको प्राइवेट कॉलेज पढ़ने का मौका मिलेगा। अभी आपके पास टाइम है, बचा हुआ जो भी टाइम है उसको आप बेस्ट यूटिलाइज़ कर सकते हो यहाँ से, ना कि वही समय को हम इधर उधर एक्स वाई जेड चीज़ सोचें। हम उस टाइम को बेस्ट यूटिलाइज़ करें कि जो भी समय हमारे पास बचा हुआ है उसमें जितने ज़्यादा हम अपनी पढ़ाई पे हम उस समय को इन्वेस्टमेंट करेंगे, उतना ज़्यादा हम उस अपनी नॉलेज को अर्न करेंगे और वो नॉलेज हम अपने एग्जामिनेशन सेंटर में यूज़ कर सकते हैं और अपने नंबर को बढ़ा सकते हैं। Simple thinking and high living formula को आप अपनाइए बचे हुए टाइम में। And all the very best for your NEET examination friends. Thank you so much.